तो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे ट्रेंड की एनालिसिस। ट्रेंड की एनालिसिस किस तरीके से करते हैं, वो क्या-क्या पॉइंट्स है जो ट्रेंड के एनालिसिस को करते समय ध्यान में रखने चाहिए। मैंने देखा है बहुत लोग ऐसे होंगे, आप में से भी बहुत लोग ऐसे होंगे जिनको ट्रेंड की एक्चुअल एनालिसिस करते बिल्कुल भी नहीं बनता है। तो ये वीडियो आज इसी टॉपिक पे है कि ट्रेंड की एनालिसिस किस तरीके से करते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहले हम इसे थ्योरी, थ्योरेटिकली देखेंगे, फिर हम इसे प्रैक्टिकली चार्ट पे अप्लाई करेंगे ताकि आप लोगों से, आप लोगों को कोई भी कंफ्यूजन ना रहे इस पर। तो फ्रेंड्स, एक्चुअली में हमारे पास ट्रेंड कितने तरीके से होते हैं दोस्तों। हमारे पास तीन तरीके का ट्रेंड होता है दोस्तों। पहला होता है अप ट्रेंड, दूसरा होता है डाउन ट्रेंड्स, तीसरा होता है साइडवे ट्रेंड। ठीक है दोस्तों, किसी भी ट्रेंड को अप्रोच करने का बहुत ही सिंपल और बहुत ही बेसिक तरीका होता है दोस्तों, हायर हाई और हायर लो। अप ट्रेंड के लिए हायर हाई हायर लो होता है, डाउन ट्रेंड के लिए लोअर हाई लोअर लो होता है, और साइडवे ट्रेंड के लिए relatively equal highs and equal lows. Basically कोई भी चीज, कोई भी चार्ट जो है उस पर अप ट्रेंड कब चालू होता है दोस्तों, जिस तरीके से यहां पर चार्ट पे दिख रहा है दोस्तों, पहले लो बना, फिर उसका हाई बना, फिर हायर लो बना, देन अगेन हायर हाई बन गया। इस वाले हाई को ब्रेक करके यहां पास कैंडल क्लोज दे दी, या ऑफिशियली कहते हैं इसको ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर। तो यहां पास से ऑफिशियली आपका अप ट्रेंड स्टार्ट हो गया दोस्तों। इसको हम चार्ट पे भी प्रैक्टिकली देखेंगे दोस्तों, बने रहिए वीडियो पे लास्ट तक, मिस मत करिएगा। चलते हैं डाउन ट्रेंड किसको कहते हैं वो समझ लेते हैं दोस्तों। तो फ्रेंड्स, ये डाउन ट्रेंड है। When does the down trend begin? Down trend कब चालू होता है? ऑफिशियली एक हाई बनता है, फिर उसके बाद लो लगाता है प्राइस, फिर वहां से लोअर हाई बनाएगा एंड वहां से फिर एक नया लोअर लो बना देगा with the break of structure, जो कि आपका लास्ट लो को ब्रेक करके एक नया लो लगा दिया। इसका मतलब officially down trend is started दोस्तों। ठीक है, इसको हम प्रैक्टिकली देखेंगे दोस्तों, बने रहिए। चलते हैं लास्ट जो है हमारा साइडवे ट्रेंड। ठीक है, यानी इक्वल हाई और इक्वल लो, जिस तरीके से यहां पास पिक्चर आपको नजर आ रही है, सेम इसी तरीके से आपको नजर आएगी। इसको कहेंगे दोस्तों साइडवे ट्रेंड दोस्तों। तो फ्रेंड्स, ट्रेंड की एनालिसिस यहां पास हम आपके सामने में करेंगे, किस तरीके से करना है ये आप समझ लीजिएगा दोस्तों। टाइम फ्रेम आप कोई भी लगा सकते हैं, मैं यहाँ पे आवरली के चार्ट पे एग्जांपल लेकर के आपके सामने में ट्रेंड की एनालिसिस यहाँ पास करता हूं। उसके पहले मैं आपको बता दूं, एक इंपॉर्टेंट नोटिस है आप लोगों के लिए। मेरा एक ट्रेडिंग ग्रुप है जिसको हम कहते हैं trading in zone, premium group है दोस्तों। मैं इसमें डेली देता रहता हूं Supply demand Trading Strategy के बेसिस पे, जिस तरह से आपके सामने लगा हुआ है, ये डिमांड जोन है, यहाँ पर इंटरेस्ट स्टॉप लॉस टारगेट तीनों लगा करके यहाँ पर मैं ऐसे शेयर करता हूं दोस्तों। ठीक है, ये चंबल फर्टिलाइजर का चार्ट आप लोग के सामने में लग चुका है दोस्तों, देख सकते हैं। इस तरीके से मैं यहाँ पास भेजता हूँ। ये डाबर का चार्ट है दोस्तों। तो अगर आप में से किसी को भी ये ग्रुप ज्वाइन करना है with the free of cost, आप सभी ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप लोग मुझे मैसेज कर सकते हैं, नंबर मेरा डिस्क्रिप्शन पे है, या तो फिर मैं यहां पास चार्ट पे लिख दिया हूं दोस्तों नंबर अपना nine zero seven four two nine three zero four one, nine zero seven four two nine three zero four one, ये मेरा नंबर है। आप इस पे व्हाट्सअप करिए, please add me in the group, आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा दोस्तों।
तो हम बेसिकली देखेंगे कि अभी चार्ट में ट्रेंड क्या चल रहा है। तो ये है हमारा हाई दोस्तों, ठीक है, और ये रहा हमारा स्विंग लो। ये हाई से मैंने क्या किया, एक फ्री लाइन उठाई और क्या किया, यहां से यहां तक इसको एक लाइन में ऐड कर दिया, ठीक। फिर उसके बाद मैंने एक लाइन उठाई, यहां से उठाया और यहां पास ऐड कर दिया, ठीक। स्विंग हाई से स्विंग लो को ऐड किया, फिर उसके बाद एक फ्री लाइन उठाई और यहां से यहां पास ऐड कर दिया। अब बेसिकली दोस्तों हमको ट्रेंड यहां पास मिल चुका है। तो आप लोग देख सकते हैं किस तरीके से हमको चार्ट पे क्या मिला, लो भी मिल गया, हाई भी मिल गया, हायर लो भी मिल गया और हायर हाई भी मिल गया दोस्तों, with the break of structure. यहाँ पास हमारा लास्ट वाले हाई को ब्रेक करके price यहाँ पास अप डायरेक्शन में क्लोजिंग दिया है दोस्तों। It means that officially up trend is started दोस्तों। तो फ्रेंड्स अब सपोज करिए मुझे यहां से लेकर के, सपोज दैट मुझे यहां से लेकर के यहां तक के बीच का ट्रेंड फाइंड करना है कि यहां से यहां तक के बीच में मेरे पास कौन सा ट्रेंड था दोस्तों, ठीक है। तो मैं जस्ट क्या करूंगा, बहुत ही आसान है दोस्तों, आप लोग भी कर सकते हैं। यहां पास मैं ट्रेंड लाइन उठाऊंगा, यहां से यहां मार्क करूंगा दोस्तों, स्विंग हाई से स्विंग लो, फिर मैंने ट्रेंड लाइन उठाई, स्विंग लो से स्विंग हाई, फिर मैंने एक ट्रेंड लाइन उठाई, फिर स्विंग हाई से स्विंग लो तक मैंने मार्क किया। ये आपको हाई मिला, ये आपको लो मिला, ये लोअर हाई बनाया price ने और यहां पास price ने लोअर लो बना दिया है। इट मीन्स दैट कि आपका यहां पास ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर मिल चुका है। इस लोअर हाई को ब्रेक करके price ने एक नया लो बनाया है। It means that officially down trend started दोस्तों। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप लोग चार्ट पे ट्रेंड की बेसिक एनालिसिस बहुत ही आसानी से कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको यहां पास समझाया है दोस्तों। तो फ्रेंड्स Trend Analysis का एक और वीडियो भी पार्ट टू करके आएगा दोस्तों, जिसपे आपको ये हायर हाई हायर लो लगाने का जरूरत नहीं है। उस पे हम और भी आसानी तरीके से और, और भी कम टाइम, टाइम में ट्रेंड की एनालिसिस विद इन फाइव सेकेंड में कंप्लीट कर लेंगे किसी भी टाइम फ्रेम के चार्ट पे। और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा Supply Demand Trading Strategy का फ्री का कोर्स नहीं किया है तो अभी आपके स्क्रीन पे दिख रहा है वो कोर्स, आप वहां पर क्लिक करके फ्री ऑफ कॉस्ट में कर सकते हैं दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक्स, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।